प्रेशर मोनिटरिंग लाइन को कैसे कैसे यूज किया जाता है और कहां यूज नहीं किया जाता है उन सब के बारे में पिछली वाली वीडियो थी उस वीडियो पे आपका रिस्मोंस देखे बहुत अच्छा लगा गाइस तो उसी सीरीज का नेक्स्ट वीडियो है तो गाइस पेसंट के आईवी गेनूला और जो पेसंट की बोटल है उसके बीच के जो भी मीडियोंस होते हैं जिनके थुरू हम मेडिके Cageन को देते हैं उन सब हम मीडियोंस का हम वन बाई वन करकर हम यहां पे आपको एक्सिन कर रहे हैं तो जिसमें पिछली वीडियो में हमने पीमो line जो लगाते हैं उसके बीच में एक part होता है बहुत बार use किया जाता है उसके बारे में हम बताएंगे और वो वाला part होता है guys यह जी हाँ guys यह वाला part है इसको कहते हैं 3-way stopcock यह 3-way stopcock इसके अंदर में 3-way होते हैं जैसे कि आप देख पा रहे होगे एक उपर की तरफ है एक साइड में हैं और एक इस तरफ में हैं तो गाइस आप सोच रहे होंगे ये थ्री वे स्टॉप को हम क्यों यूज करते हैं देखिए बहुत सी बार ऐसा होता है कि पेशेंट को एक मेडिसिन के अलावा और ए बार बार दो केनुला तिन केनुला या दो लाइने हम डाले इसके लिए ये वाला एक एक स्टेंशन वाला पार्ट होता है इसमें दो पार्ट होते हैं आप गोर से देखिए गाइस एक तरफ में यहां से हम मेडिसिन दे सकते हैं और दूसरा उपर की तरफ से मेडिसिन दे स मैं अगर इसको open करके आपको बताऊं तो यहाँ पे दोनों ही side में यह दोनों female ports होते हैं इसमें या तो जो syringe है उसका हब आके fix हो जाएगा या जो IV line होती है उसका part यहाँ पर आके लग जाएगा और even pure mo line का male port होता है वो भी यहाँ पर आके आराम से लगेगा इसके बाद में यह side वाला port है यह वाला port आपको आप देख पा रहे होंगे यह एक male port होता है जो की canula में जाके लग जाता है जिसे मान लीजी यह हमारे पास में एक canula है तो इस canula के उपर में इस परकार से आगे जाके लग जाता है और साथ ही इसको इसको round करने के बाद में अच्छे से tight हो जाता है इसके लावा आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर तीन arrow बने होए हैं इन तीन arrow को ही इसमें सब कुछ होता है इस तीन arrow को इस परकार से अगर हम गुमाएंगे तो यह control center बन जाता है तो आईए इसके बारे में अब आगे वीडियो में में बताता तो guys हमारे पास में यह three way stop को इसको आप देख पा रहे हो यहाँ से अगर आप closely देखोगे तो एक side में मैंने PMO line का attach कर दी है और एक side में मैंने यहाँ पे syringe attach कर दी है साथ ही साथ यहाँ पे तीनों side का जो arrow है उसको मैं आगे वीडियो में explain करूंगा आप देख रहे हो मेर और syringe है इस syringe को हमने आपको visualization अच्छा होने के लिए इसमें colored वाली medicines ले ली है और आप देख पा रहे हो यह एक pink color है और दूसरे में बिल्कुर transparent के वाली color की medicines है तो guys आप देखे इस प्रकार से अगर मैं इस three way को करता हूं तो आप arrow के साब से देखिए यहाँ से इस वाली medicine से निकलेगा और सीधा patient की site में चला जाएगा और अगर इस प्रकार से stop को को घुमा दूँ उसके बाद में देखे जहाँ पे यह तीन arrow है उसका चोधा part है यानि कि fourth way है वो उसको block कर रहा है मैं कितनी भी power लगा रहा हूं लेकिन वो नहीं जा रहा है लेकिन इसके opposite जो second ह वाली series मेरी 10 ml वाली उसको अगर मैं देखता हूं तो उसको बिल्कुल straight way बन गया है और दोनों दोनों वे open है इससे देखिए मैं press कर रहा हूं press करने के बाद में बहुत अच्छे से हाँ guys आप देखिए अच्छे से medicine जा पा रही है वहीं अगर मैं अब इसको change कर देता हू और 10 ml syringe वाली जगे को मैं block करता हूं तो अब देखिए जो lsep में मेरा रस्ता बन गया है उस रस्ते में देखिए fluid गया है और बिल्कुल दोस्तों कटोरी में भी यह चला गया पूरी PMO line ही pink हो गई है अब finally अगर मैं इसको 3 way की तरह यूज़ करता हूं जो maximum लोग यूज कुछ करते हैं और इसी का ही यह mainly काम लिया जाता है तो वह इस परकार से है अब आप देखिए गाई यहां से मैं push करता हूं तो दोनों ही syringes का fluid mix होके end point पे जा रहा है तो guys इसी से ही हमें सब कुछ करना होता है एक बार फिर से मैं आपको बता दू यह last अगर मैं इसको stop कर करके दिखा हूं तो इस बाले पर कभी भी इस त्रिवे को नहीं रखना चाहिए इसमें क्या होता है guys यह देखिए अगर मैं यह इस point को canola side पे block करके रखता हूं तो यह दोनों ही side में fluid चला जाएगा बजाए के यह patient को जाने में तो एक medicine दूसरी medicine में ही dilute हो जाएगी और guys बात आती है कि after use हम इसे किस प्रकार से prepare करना है तो हमेशा ही जब भी हम syringe या फिर जो भी पार्ट है उसको remove करेंगे तो उसके उपर में हमें stop coca जो एक cap होता है वो लगा देना है इससे infection minimum होता है guys और second wallet two way को भी अगर हम remove करेंगे तो वो भी इस प्रकार से हमें remove कर लेन हैं अब आपके फर्माइश के उपर में मैं इसको cannula के उपर में भी करके बता देता हूं cannula को इस प्रकार से हम attach करते हैं वीडियो में जो मैंने दिखाया है guys वो थोड़ा गलत था actually जो cannula का जो base होता है जो butterfly वाला part होता है वो skin के उपर में बिल्कुल चिपकता है और same जो मैं syringe को test करके दिखा देता हूं अब यहाँ पे देखी जो three way का जो उपर का controller है वो इस प्रकार से हम अगर way में straight कर देंगे तो medicine जरूर जाएगी अब अगर मैं इसको घुमा देता हूं और इस प्रकार से आपको नहीं करना है अगर इस प्रकार से आप करोगे तो यह medicine तो को का यह जो कैप है यह remove हो गया तो पेसेंट साइड से blood आना start हो जाएगा तो guys इस प्रकार से आप देखिए हमने medicine के पूरे way को आपको अच्छे से समझाने की कोशिस करी है three way में जो तीन arrow की निशान होते हैं वो arrow की तरफ flute जाने का होता है और guys एक finally last है बहुत बार बहुत से बार हमने देखा है कि दो medicine के बज़ाए अगर तीन medicine हमें देनी है तो फिर हमें क्या गरना चाहिए उसका solution short term का solution तो यह यह कि सस्ता tickow method तो यह यह कि एक और stop को आप उसमें add कर दीजिए उससे क्या होगा आप तीन medications उसमें दे पाओगे लेकिन जैसे ही आप तीन medicine दोगे तो इस प्रकार से बिल्कुल puzzle हो जाएगा और यहां के लिए सबसे main रहेगे आपको कि इस प्रकार की position बनानी होगी जैसे मैंने बनाए तब ही तीनों medicine एक साथ में दे पाएंगे तो आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मेरे चनल को सब्सक्राइब करके रखिए मिलते हैं किसी next वीडियो में thank you